इसे बात को लेकर वैह दुखी रहता और दिन पर यही सोचता कि उसके जीबन में बदलाओ कैसे आएगा। यह सोचकर वैह निरास हो जाता। वैह हर दिन देखता कि बहुत अपता नी आफिता है। बहुत सारे निरास लोग, आँखों में आसू लेए लोग और विभिनी चिंताओं से परिसान लोग गौतम बुद्धी की तरफ जाते और वापस लोड़ते समय वे लोग बहुत ही खुस होते थे। यह सब सोचकर वे बिखारी भी निर्णे लेता है कि वे भी महात्मा बुद्धी के पास जाएगा और देखेगा कि वहाँ ऐसा क्या हो रहा है कि दुखी लोग उनके पास जाकर इतने खुस हो जाते हैं। बुद्ध मैं बहुत ही गरीब हूँ। बुद्ध के मन में एक असंका जागुठी अपनी असंका को दूर करने के लिए बिखारी ने पूछा। मैं तो एक भिखारी हूँ। मैं लोगों को दान कैसे दे सकता हूँ और कैसे लोगों की सहायता कर सकता हूँ। मुझे तो खुद अपना जीवन चलाने के लिए दूसरों से मांगना पड़ता है। यह सब सुनने के बाद गौतम बुद थोड़ी देर तक चुप रहे और फिर उससे बोले। तुम्हारे पास हाथ हैं जिसे तुम लोगों की सेवा में लगा सकते हो और दूसरों का भणा कर सकते हो। इसके अलाबा तुम्हारे पास मूँ हैं जिसे तुम लोगों से अच्छे अच्छी बाते कर सकते हो और दूसरों का होस्ना बढ़ा सकते हो। यह सब करके भी तुम दूसरों के सहायता कर सकते हो। जरूरी नहीं कि दान सिर्फ पैसों से किया जाए। हम चाहें तो हम सिख्छा का भी दान कर सकते हैं, चाहें तो अन्न का भी दान कर सकते हैं। उपरवाले ने अगर किसी को पुर्णता अच्छा सरीर भी दिया है तो वय गरीब नहीं है, बस उसका दिमाग गरीब है। उससे इस विचार से हटकर दूसरों के सेव में लगना बुद्ध की यह बाते सुनने के बाद वह बिखारी बहुत यादा खुश हो गया और अब उसका मन संतुष्ट था उसने वही बुद्ध के ही सामने निर्णे लिया कि आज के बाद वह भीख मागना छोड़ देगा और कुछ न कुछ अच्छा काम करेगा दोस्तों हम सब इस बात की चिंता में समय वरवात करते हैं कि हम गरीब हैं लेकिन ये सत्य नहीं है सत्य तो ये है कि जब तक हमारा सरीर पूरी तरे से बहतर है तो हम उसका उपयोग करके आंगे पढ़ सकते हैं और खुद के जीवन को बहतर बना सकते हैं अगर कोई वैक्ती सिर्फ अपनी गरीवी पर ध्यान दे और उसे बदलने की कोशिस ना करे तो वह मूर्ख है इसके अलावा हमें इस कहानी से यह भी सीख मिलती है कि दान सिर्फ धन का ही नहीं सिक्छा, भोजन, अच्छे विचार आदी कभी किया जा सकता है अगर आपके पास धन नहीं है तो आप सिक्षा का दान कर सकते हैं या पिर आप दूसरों के लिए अच्छे विचारों का भिधान कर सकते हैं और इन दानों से अंत्रता हमारे समाज की भलाई ही होती है और हमारा समाज उपर ही उठता है ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कर लो मिलते हैं नेक्स वीडियो में